आलू का पराठा खा खा के बोर हो गए तो चलो आज बनाते हैं पनीर पराठा। तो पनीर पराठा बनाने के लिए हमें चाहिए बटर और बटर को एक पैन में डाल के उसको मेल्ट कर देना है, फिर डालना है जीरा और ये होममेड पनीर। आप रेडीमेड भी ले सकते हो, लेकिन पराठा में डालना है तो ऐसा स्मूथ पनीर चाहिए तो जो घर पे ही बन सकता है। फिर उसको बहुत ही इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम डालेंगे पेरी पेरी मसाला, नमक, मिर्च और हल्दी और थोड़ा सा बाइंडिंग के लिए हम डालेंगे मैश किया हुआ पटेटो और ऊपर से कसूरी मेथी। तो अब फिलिंग रेडी है, उसको ठंडा कर लेना है। तो अब पराठे का डो लेके उसको ऊपर नीचे घी लगा के उसको पतला बेल लेना है, बीच में रखना है फिलिंग और उसको कवर करके उसको ऊपर फिर से घी लगा के बेल लेना है। हल्के हाथों से बेलना है, ज़्यादा प्रेस नहीं करेंगे। फिर एक गर्म पैन के अंदर उसको रख देंगे और ऊपर नीचे से सेक लेंगे, फिर घी लगा के फिर से सेक लेंगे। और ये हमारा पनीर पराठा रेडी है। तो बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही tasty है। आपको ये recipe कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइए। Okay bye. आज की ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो आज मेरे पास है ये इतने सारे जामुन, लेकिन जामुन से कुछ recipe बनाए उससे पहले उसको क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। फ्रूट्स को प्रॉपरली क्लीन करना कितना ज़रूरी है वो आज आप देख लीजिए। मैंने पानी से ऐसे ही धो लिया पहले जामुन को और फिर एक टब में पानी भरा, नमक डाला और ये जामुन डाला। और उसके बाद ये देखिए कितने बड़े-बड़े कीड़े इसके अंदर थे और ये सब नमक डालने के बाद अपने आप सब बाहर आ गए। अगर हमने ऐसे ही पानी से वॉश करके खा लिया होता तो सब हमारे पेट में होते और हमें हेल्थ प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो प्लीज़ आप कोई भी फ्रूट लाएँ तो उसको प्रॉपरली क्लीन करें। लाइक जामुन, स्ट्रॉबेरी, लीची वगैरह में ज़्यादातर कीड़े पाए जाते हैं, तो उसको ऐसे ही नमक डाल के थोड़ी देर एक दो घंटा रख दीजिए तो सब कीड़े वगैरह गंदगी सब अपने आप से बाहर निकल जाएगी और आपका फ्रूट एकदम फ्रेश एंड हेल्दी हो जाएगा। तो हेल्दी खाओ एंड हेल्दी रहो। Okay bye.